दुर्ग पुलिस अधीक्षक शरभ कुमार सिन्हा एवं अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक संजय ध्रुव के साथ अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक ग्रामीण अनंत साहू एवं अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक आईसीडब्ल्यू मीता पवार के मार्गदर्शन पर उप पुलिस अधीक्षक आईसीडब्ल्यू शिल्पा साहू एवं रक्षा टीम के द्वारा देर रात को जयंती स्टेडियम तालाब के किनारे बैंक परिसर मोनोमेंट पार्क में पेट्रोलिंग की गई, जहां अनावश्यक व बिना किसी कारण के पाए गए लोगों को समझाइश देकर छोड़ा गया।
स्वच्छता यह शब्द सुनकर हमारे जहन में, हमारे आसपास और शहर भर में फैली हुई गंदगी जो हमें दिखाई देती है, उसकी सफाई को लेकर बात उठती है। परंतु दुर्ग पुलिस द्वारा स्वच्छता नाम से एक ऐसा अभियान चलाया जा रहा है जिसमें न दिखाई देने वाली गंदगी को साफ करने का प्रयास रक्षा टीम प्रभारी एवं उप पुलिस अधीक्षक शिल्पा साहू के नेतृत्व में किया जा रहा है। इसी के तहत बीती रात सिविक सेंटर इलाके में जयंती स्टेडियम के पास अभियान चलाया गया, जिसमें कई ऐसे शरारती और असामाजिक तत्व रात के अंधेरे का फायदा उठाते हुए पाए गए। कुछ तो खाकी वर्दी देखकर भाग खड़े हुए और कुछ को मौके पर पकड़कर समझाइश दी गई। वहीं साथ में महिलाओं को महत्वपूर्ण नंबर की जानकारी दी गई एवं अकेले व सुनसान किसी जगह में नहीं बैठने को कहा गया। कुछ लोगों को नशे के सेवन के साथ पाया गया, जिन्हें आगे की कार्रवाई हेतु bhilai नगर थाना भेजा गया। इस कार्रवाई के दौरान कई युवतियाँ भी ऐसी जगह पर नशे की हालत में और अनजान लड़कों के साथ भी पाई गईं। उन्हें भी रक्षा टीम द्वारा समझाइश दी गई। उन्हें भी रक्षा टीम द्वारा समझाइश दी गई। रक्षा टीम के प्रभारी एवं उप पुलिस अधीक्षक शिल्पा साहू ने इस अभियान को लेकर news टीम को जानकारी दी है।
जी, अभी जो हम अभियान चला रहे हैं उसका नाम स्वच्छता अभियान है। जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि स्वच्छ एक ऐसी अनुभूति होती है जहाँ आदमी अपने आप को सेफ महसूस करे। तो उसी चीज़ की तर्ज पर हम ये अ, महिलाओं के लिए ही बोला जाए कि महिलाओं को ही ध्यान में रखते हुए उनके लिए एक स्वच्छ वातावरण जो है उनको देना चाह रहे हैं। और हमारा प्रयास है कि हम उन सभी महिलाओं को जो वैसे एरिया से गुजरती है जहाँ पे उनको अनकंफर्टेबल लगता है, उनको लगता है कि आसपास कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी उपस्थिति सही नहीं है, तो उन असामाजिक तत्वों से उनको जो है दूर रखना, नशे से दूर रखना, नशे से भी छुटकारा प्लान उनको जो है मिल आ, मिलना चाहिए, उसके लिए एक स्वच्छ वातावरण मिलना चाहिए। तो इसी की तर्ज पर जो है हमारी जो टीम है, रक्षा टीम, वो पेट्रोलिंग कर रही है। ऐसे सुनसान रास्ते पे या ऐसे कोई रास्ता या ऐसे जगह जो हमको पता चलता है जहाँ पे कुछ असामाजिक तत्व बैठते हैं, बिना किसी कारण बैठ रहे हैं। कई बार ऐसा रहता है कि कपल्स भी बैठ रहे हैं, लेकिन वो चाहते हैं तो उजाले में बैठ सकते हैं, लेकिन वो अंधेरे में बैठते हैं, तो उनका बैठना कहीं ना कहीं सही नहीं लगता, तो उनको समझाइश दी जा रही है। कोई नशे का सेवन करते पाया जा रहा है तो उनको समझाइश दे रहे हैं। कोई कई ऐसे लोग हैं जो गलत तरीके से जो है आ, काम कर रहे हैं तो उनके ऊपर कार्रवाई भी की जा रही है। तो ये अभियान चल रहा है और हमेशा चलते रहेगा आगे भी। आ, कल जो है अभियान जो है जयंती स्टेडियम में चला है, उसके आसपास के एरिया में चला है। और जो उस रास्ते पे सुनसान रहते हैं जहाँ पे लाइट कहीं ना कहीं कम रहता है या वो लोग उस अंधेरे का फ़ायदा उठा के बैठे रहते हैं बिना किसी काम के, तो वहाँ पे ये चला है। लगभग ऐसा रहता है कि कई बार वो यूनिफॉर्म देख के भगने का प्रयास करते हैं। जो वहाँ पे उपस्थित रहते हैं उनको समझाया जाता है कि ये उनकी सुरक्षा के लिए ही जो है हम वहाँ आए हैं, इस चीज़ को समझे और एक अच्छा माहौल हमारे bhilai वालों को, durg वालों को मिले और कृपया करके इस तरीके से ना बैठे। अगर उसके बाद भी वो नहीं सुधर रहे हैं तो फिर कार्रवाई हो। बिल्कुल बहुत अच्छा सपोर्ट मिलता है। कई बार वहाँ पे महिलाएँ भी रहती हैं, लड़कियाँ भी रहती हैं, उनको भी हम समझाते हैं कि इस तरीके से बैठना सही नहीं है, आपकी सुरक्षा के लिए ही हम कह रहे हैं, आप उजाले में बैठिए, आपको कुछ बात करना है तो आप कैफ़े रेस्टोरेंट में भी बात कर सकते हैं, घर में बात कर सकते हैं, लेकिन इस तरीके से सुनसान अकेले बैठना, वॉक करना उस तरीके से वो सही नहीं है। आप लाइटिंग एरिया में वॉक करें, चहल पहल है जहाँ वॉक करें, ये आपकी सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण।
फिलहाल उप पुलिस अधीक्षक शिल्पा साहू, जो कि रक्षा टीम की प्रभारी भी हैं, उनके नेतृत्व में महिलाओं की सुरक्षा को लेकर काफी अच्छे प्रयास किए जा रहे हैं और इन प्रयासों का सफल नतीजा भी सामने दिखाई दे रहा है। इनके द्वारा किए जा रहे प्रयासों के साथ यदि आम जनता का सहयोग भी प्राप्त हो जाए तो महिलाओं के विरुद्ध होने वाले अपराधों में बेशक कमी आएगी। ग्रैंड ACN news के लिए bhilai से संतोष शर्मा की report.